नमस्कार, मोदी को इस बार वोट देना है कि नहीं देना है? मोदी की कुछ गलतियाँ, कुछ अच्छे काम आपको बताएँगे। इससे आप स्वयं फैसला करना कि मोदी को प्रधानमंत्री दोबारा बनाना है या नहीं बनाना। देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में मोदी ने कांग्रेस की अपेक्षा तेज़ी से काम किया तो ये एक उपलब्धि। विकास दर भी भारत की ठीक रही, ये भी एक उपलब्धि। विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ा, ये भी उपलब्धि। मतलब देश के भीतर लगभग ठीक ही रहा जैसा रहना चाहिए था। लेकिन अब विदेश मामलों की बात करें तो मोदी के संबंध जो है वो ज़्यादा खराब हुए हैं और देशों से। महाशक्ति जो देश है उनसे खराब हुए, हमारे पड़ोसी जो देश हैं उनसे खराब हुए और इतने खराब हुए कि चीन हिंद महासागर में पूरा घुस गया। 2010 से ही चीन हिंद महासागर में घुसने की तैयारी कर रहा था। कांग्रेस सरकार ने कुछ ठोस रणनीति नहीं बनाई चीन के खिलाफ। उसके बाद मोदी आते हैं, मोदी ने भी कुछ भी ठोस रणनीति नहीं बनाई चीन के खिलाफ। हमारे हाथ से, भारत के हाथ से मालदीव निकला, नेपाल निकला, श्रीलंका निकला, म्यांमार निकला, यहाँ तक कि बांग्लादेश भी निकल चुका है और भूटान भी निकल सकता है, थाईलैंड निकला। और मोदी चुपचाप देखते रहे। मोदी ने कुछ भी नहीं किया इन देशों को अपने पाले में लाने के लिए। अमेरिका से हमारे संबंध नहीं सुधरे। मोदी के समय में आप गहराई से देखेंगे तो संबंध खराब हुए हैं। चीन से हमारे संबंध खराब हुए हैं। कांग्रेस के समय में चीन बॉर्डर पर इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं थी। मोदी के आते ही टेंशन बढ़ गई। हालाँकि मोदी ने वहाँ पे सड़कें बनाई, सुरंगें बनाई, इसलिए टेंशन बढ़ी। दूसरा, मोदी जब आए तो भारत में हिंदू मुस्लिम दो धड़ों में बंट गया, जो कि भारत के लिए बहुत भारी नुकसानदायक है। तो मोदी की जो उपलब्धियाँ दिख रही है, वो भी दिख रही है। मोदी की जो कमियाँ दिख रही है, वो भी दिख रही है। अभी बहुत कुछ है कमी बताने के लिए और उपलब्धि बताने के लिए, लेकिन हम सीधे शॉर्टकट में आपको बताते हैं कि मोदी की सबसे बड़ी गलती ये रही कि हिंदू मुस्लिम दो धड़ों में देश को बांट दिया और ये सबसे ज़्यादा नुकसानदायक है भारत के लिए। यानी भारत का सबसे बड़ा नुकसान मोदी द्वारा कर दिया गया कि भारतीय समाज को बांट देना। लेकिन कुछ अच्छाइयाँ भी हुई है, जैसे विदेशों से हथियार कम खरीदना और अपने हथियार खरीदना। दूसरा, चीन बॉर्डर पे सड़कों का जाल बिछाना।
रक्षा के क्षेत्र में तेज़ी से काम करना, दुनिया की बड़ी कंपनियों को भारत में इन्वेस्ट करने के लिए माहौल बनाना। तो बहुत सारे मामले हैं ऐसे जिनमें देखा गया कि मोदी ने अच्छा किया, लेकिन बहुत से मामले ऐसे भी हैं जिनमें देखा गया मोदी ने खराब किया। जो खराब किया वो है भारतीय समाज को बांट देना, और यही भारत के लिए सबसे ज़्यादा घातक है। कांग्रेस रहती तो भारत का समाज कभी भी दो धड़ों में नहीं बंटता। देखिए, विकास होता रहेगा, लेकिन समाज यदि बढ़ जाता है तो ये देश को नुकसान करेगा। यानी हमें जो लगता है मोदी की सबसे बड़ी गलती है भारतीय समाज हिंदू मुस्लिम को आपस में बांट देना। और जो सबसे बड़ी उपलब्धि लगती है वो ये लगती है भारत जो है वो रक्षा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हुआ। अब फैसला भारतीय जनता को करना होगा कि मोदी सही है या गलत है। हालाँकि हमने पूरी उपलब्धियाँ नहीं बताई, पूरे मोदी द्वारा गलत काम नहीं बताए, क्योंकि ये एक बहुत लंबी लिस्ट है। हमने मुख्य दो पॉइंट बताए, मोदी की उपलब्धि और मोदी द्वारा किए गए गलत काम। वो दो काम यही है कि रक्षा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर होना लगभग हो रहा है भारत और धीरे धीरे पूरा हो जाएगा। दूसरा, गलत काम में समाज को बांट देना, जो कि भारत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। अब फैसला आपके हाथ में है, मोदी को वोट देना है या नहीं देना है। धन्यवाद।